हेलो फ्रेंट्स वेल्कम यूज दोस्तों आज हम एक बहुत इंपरिट टॉपिक का बात करेंगे जो की बाइलोजी का है जो कि यह निट एस्पेरियंट के लिए बहुत सी इपॉर्टेंट है वह है क्राणियल लॉब बशचों लोगों को याद करने में भी डिफिकल्ट होता है तो इसके लिया जोंने ट्रिक लाएं जिससे कि उसका है लिए क्या कर सकते हैं हैं कौन से और मिक्ष्ण नम मेंुन नव में बात कर सकते हैं दोस्तों ओमनी ओमान ट्राइटॉफ ली आग अचीव गोल वाया ये 12th pair of cranial nerve को याद करने के लिए और इसका हर एक बात का फर्स लिटर डिनोट करता है क्राइब को और एक बात याद रतना है दुस्तों कि जो 12th pair of cranial nerve है हर एक cranial nerve को हम उसके साथ number को याद करना पड़ेगा यानि ये 1st cranial nerve तो हमें olfactory बोलना पड़ेगा 10th cranial nerve को बोलेगा तो हमें वेगस बोलना पड़ेगा तो आएए पहले इसका हम लोग नमदिंग कर लेते हैं यह हो यह फर्स लाएगा ये सकेंड ये 3rd ये 4th ये 5th ये 6th ये 7th ये 8 ये 9 ये 10 ये 11 और ये 12 आए ये 12 पर करने लोग का हम लोग नाम लेते हैं तो ओ फूर यह दिनोट करता है olfactory और ये दिनोट करता है optic और ये दिनोट करता है oclomator और ये दिनोट करता है trocoliol ये दिनोट करता है trigamnial ये दिनोट करता है abducens a.f. facial a.a. auditory auditory a.g. glossopharyngeal a.v. vegas a.s. spinal accessory और ये hypoglossals hypoglossals तो यहां 12 period of cranial nerve में यहां लिख दिना है 1st cell factory, 2nd है optic, 3rd है aklomotor, 4th है trocoliol, 5th है trigamnial, 6th है abducens, 7th है facial, 8th है auditory 9 है glasopharyngeal, 10 है vegas, 11 है spinal accessory, 12 है hypoglossals और यहां दोस्तो हर वार निफ की exam में भुहारा था ही कि कौन से cranial nerve तुहारा motor motor nerve है, sensory nerve है और यहां mixed nerve है तो यहां पर यह एक trick है दोस्तो क्या है 1, 2, 8 यह sensory nerve है means olfactory optic and 8th nerve it is auditory is sensory nerve and 5, 7, 9, 10 यह है mix means यह motor sensory दोनो है और rest one 3, 4, 6, 11, 12 यह है मेरा motor तो 1, 2, 8 sensory nerve है 5, 7, 9, 10 5, 7, 9, 10 जो कि mix है and 3, 4, 6, 11, 12 जो कि motor है आईए यह आईए 12 pair of canilov का हम functions देखे हैं दिखते हैं जो कि बहुत easy है दोस्तों याद करने के लिए Olfactory हम यह function लिख लेते हैं Olfactory का function क्या होगा नाम सी पता चल रहा है smell Optic का reason Opel motor eyeball movement Trocolier का भी होता है इसका eyeball movement इन दोनों में यह difference होता है कि यह ocular motor eyeball का मतलब उपर नीचे move करने वलत करता है और यह retrocolier यह left and right movement of eyeball में help करता है यह trigamnial हो गया Facial sensation और आपन एन क्लॉस जो यह abduses का भी function होता है eyeball movement यह facial nerve का function होता है Facial expression auditory का होता है नाम का शलता है Hearing and Balancing Glacopharynzal का Swirling में function करता है VEGAS इसका ही बहुत सारव आप इसका ही बहुत सारव आप H for heart हो गया eyes हो गया intestine हो गया stomach हो गया larynx हो गया lungs हो गया gall water हो गया pancreas हो गया to contract and liver also Spinal accessory का function हो गया head turning and shoulders rugging और hypoglossals का tongue movement तो यह इसा cranial love का functions और याद करनाएट का टिक दोस्तो अगर यह वर्ड याद करनेगे sentence है the ovni of oman try toughly and finally achieve goal via succeeding hyunda तो आपको यह 12 pair of corneal arms याद हो जाएगा motor, sensory, neuro जितना भी mix नवे सभी याद हो जाएगा तो दोस्तो अगर यह वीडियो आपको पसंद आए तो शेयर करें, like करें और subscribe करना ना बोले Thanks for watching